स्वागत है दोस्तू, इंडियन मौमिन दुबई के एक और व्लोग में आशा करती हूँ, आप सब लोग बहुत खुश है, सुवस्थ है और आज रविवार का दिन उपभोग कर रहे है मेरा रविवार का ब्लोग थोड़ा लेट आएगा, शायद टूस्डे आए और तब तक आप लोग अपने रविवार का मज़ा लेए चुके होई आज सुवे बहुत अच्छा है, सुखाना मौसम है और जैसे के हर रविवार हम लोग बाहर खाते हैं, इस रविवार भी ब्रेकफस्ट का प्लान था बाहर लेकिन ममी ने लास संडे जो आके ही बाहर खाना खाया और स्ट्रिक्ली बना कर दिया कि अब से बाहर खाना नहीं होगा, बाहर से कोई भी खाना घर पे नहीं आएगा तो ममी बोली के मैं ही तुम लोगों को बहुत अच्छा अच्छा खाना बना के खिलाऊंगी बोलो क्या खाना चाते हो तो मेरे पती देव ने चटाक से बोल दिया के पीज कचोरी अर्दा मालू तो आज ममी बना रही है वही यहाँ पे कचोरी बनाने के लिए उन्होंने मटर को ऐसे पीस लिया है फ्रोजन मटर जो था उसको पीस लिया है एक हरी मिर्च और अद्रक के साथ अब उसको ओईल में थोड़ा सा सुखा रहे है ममी जब आते है तो मजा ही मजा होता है एक्चली पता है यहाँ पे जो लोग भी बाहर रहते हैं मैंने यहाँ पे देखा है वैसे भी मेरे बहुत सारे दोस्त बाहर रहते हैं अच्छा ममी ने सत्तू भी थोड़ा सा एड़ किया था दोचमच तो जो भी लोग बाहर रहते हैं वो लोग वेट करते रहते हैं कब मम्मी आएगी, कब सास आएगी, आके बहुत खाना खिलाएगी और 99% मम्मी और सास जब आती है तो बड़ा मजा हो जाता है बच्चों का, मतलब हम जैसे बूरे बच्चों का यहाँ पे आलू जो है बॉयल करके रखा है आलू को हमने गरम पानी में बॉयल करके फिर उसका पानी फेक के उसको ढड़ने पानी में भीगो दिया था कि पोटाशियम पूरा निकल जाए उसका और यहाँ पे आलू को फोक से थोड़ा थोड़ा छेद करके उसको फ्राई कर सिर्फ ओयल में थोड़ा सा नमक हल्दी लगा के यहां पे काजु बदाम और चार मगत जो बोलते हैं वो रात को भीगों के रखा था उसका पेस्ट बनाया जाएगा और यहां पे ममी ने अलू फ्राई करके उसको उठाके रखके थोड़ा सा ओयल दिया था उसके अंदर खरे गरम मसाले और तेजपत्ता थोड़ा सा जीरा पाउडर लाल कश्मीरी पाउडर थोड़ा सा हल्दी पाउडर और नमक डाल के आलू को अच्छे से मिक्स किया और उस हाथ जो मैं बता रही थी तो ये सब जो मम्मी या सास लोग बनाते हैं आके बहुत सारे खाने तो बजा ही आ जाता है 99% मैंने बोला क्योंकि 1% ऐसा निकल ही जाते हैं जो नहीं करते तो उनके बाद हम नहीं करेंगे जो 99% करते हैं उनके बाद करेंगे ऐसा जब मैं आबुधाभी में थी ना मेरी एक दोस्त थी उनकी सास तो पूरे कॉम्पलेक्स में फेमस थी हम लोगों को बुला बुला कि इतने अच्छे अच्छे खाना खिलाती थे ना वो ए और मम्मी मेरी मम्मी मेरे दोस्तो में इतनी फेमस है फाच्छे इन्विटेशन तो उनको आही चुका है कि अभी उनको लेकर उन लोगों को घड जाना परेगा अ मेरी ममी तीन-चार साल से यहाँ पर नहीं आई है लेकिन अभी तक मेरे सारे दोस्तों से उनका कॉंटक्ट है और एक दोस्तों मेरा मेरी ममी को ही मा बुलाती है सोचो खेरे अभी बन चुक्या है और तुही ने एकदम उतावला होके रखा है कि कब यह कंप्लीट होगा वैसे सच बोलू मुझे भी बड़ा मन कर रहा है अभी एक हाट डालके एक आलू उठाके खाने के लेकिन आज कल यह इंटर्मिटन फास्टिंग करते करते न ऐसा हालत हुआ है कि सुबह में खाने का वो मन नहीं रहा भी पहले जैसे कि नीन से उठके भूक लग जाता था था पर ओयल में थोड़ा से घी मिलाया था हम लोग उता ही खाते नहीं एंट सरह मुक्ला गाती है और घी में हीं दिया और इसके अंदर थोड़ा सा कैशमीरी लाण मिच हम लोग ग्रीन चिली नहीं डालें ममी नहीं दो क्यूंकर आया पर क्योंकर खायगई यो ज्जादा नहीं खापाएगे इसलिए पीखा नहीं बनाएगी मम्मी और इसके अंदर डाल रहे हैं थोड़ा सा गरम मसाला बस इसका जो दम आलू था उसका चौक भी रेडी हो गया अब दम आलू में ये देखें वो मिला देंगे दम आलू रेडी और इसके बाद बस पूरी अतलना बा हमारे लिए इतना इतना खाना बना के भेज देती है ये मम्मीयों का प्यार जो है ना अलग ही तरका होता है और मम्मीयों का प्यार ना जहलकता है mostly खाने के अंदर से ही ये देखो पीस के कचौरी मूह में पानी आ रहा है पता है अभी मैं वीडियो बना रही हूँ तो यहाँ पे कचौरिया दमालू रेडी तुहिन ने अल्रेडी दो खा लिया उसने टेस्ट कर लिया ये सब में बचपन में करती थी इसका बचपन अभी तक है अगर ये मतलब शादी के पहले होता ना तो पाच्छे कचौरिया और दमालू आधा तो ऐसे ही में खा ले थी अम अग्याए बच्पन अभी तक है झाल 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 झाल